विल स्मित को कंगना ने दिया समर्थन विल स्मित को लेकर कही ऐसी बात विल स्मित से आसकर के स्टेज पर थपड़ खाने के बाद कॉमिडेंट क्रिस रॉक ने इस पूरी घटना पर कोई कानूनी कारवाई करने से इंकार कर दिया है क्रिस इस पूरे मामले में विल स्मीट के खिलाफ पूलिस के पास नहीं जाएंगे ये जानकारी लॉस एंडलिस पूलिस विबाग ने जारी की है रहीवार के रात को आसकर आवार्ड्स में प्रेजेंटर बनकर पहुंचे क्रिस रॉक ने कुछ मजा किये और मशूर एक्टर विल स्मीट ने शो को होश्ट कर रहे कॉमेडिन क्रिस रॉक को स्टेज पर ही सब के सामने मुकार जट दिया जिसका गुडियो सोचल मिडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है औसका सेरिमेनी में हुई इस गटना पर सभी अपने अपनी प्रतीक्रिया दे रहे है इसी बीच अब बॉलिवूड अभिनेतरी कंगना रॉनौत ने भी इस मामले पर अपना पक्ष रखा है बॉलिवूड की पंगा गल कंगना रॉनौत ने अपने ओफिशल इंस्टाग्राम पर एक स्टोरी शेर की है स्टोरी में अभिनेतरी ने विल स्मीत द्वरा क्रिस रॉक को थपड़ माने वाले तस्वीर को शेर करते हुए एक नौट लिखा है अपने इस नौट के जरिया भिनेतरी विल स्मीत का समर्थन करती नजर आई उन्होंने इस तस्वीर के कैप्शन में लिखा कि अदि मुर्ख व्यक्ती मेरी मा या बहन की बिमारी का मजाक उड़ाते हुए कुछ बेवकूफ लोगों को हसाने की कोशिश करेगा तो मैं भी उसे विल स्मीत की तरह ही थपड मारूगी आशा करती हूँ कि वह मेरे लॉक अप में आए दरहसल नेशनल अवर्ड सेरेमिनी के दौरान कॉमेडिंट क्रिस रॉक ने विल स्मीत की पतनी जड़ा पिंकेट स्मीत के गंजेपन का मजाक उड़ाया था असी मजाक से शुरू हुआ या मामला धीरे धीरा इतना बढ़ गया कि स्मीत ने मंच पर जाकर क्रिस को थपड जड़ दिया इस गटना का वीडियो सोशल मेडिया पर तेजी से वारल हो गया जिसके बाद सोशल मेडिया यूजर्स अलग अलग प्रतिक्रिया देते भी नजर आ रहे है वही इस गटना के बाद क्रिस ने इसके लिए माफी भी मांगी तो दोस्तों आपका क्या कहना है इस कबर पर अपनी प्रतिक्रिया हमें कमेंट में जरूर बताए